नमस्कार। इलेक्ट्रोमैग्नेटिज्म के अध्ययन में आज हम मैग्नेटिज्म में डिस्कस कर रहे हैं magnetic field cause by magnetise matter, अर्थात चुंबकित पदार्थ के कारण क्या चुंबकीय क्षेत्र होगा। इस स्थिति पर हम आज विचार कर रहे हैं और इस स्थिति पर विचार करने के लिए हम जो पहली परिस्थिति मान के चल रहे हैं वह यह है कि मैग्नेटाइज मटेरियल यूनिफॉर्म है, अर्थात एक समान रूप से चुंबकित पदार्थ है। So we are considering uniformly magnetise matter. Okay, देखिएगा, हम जानते हैं कि जो प्रत्येक पदार्थ है वह परमाणुओं से मिलकर के बना होता है और प्रत्येक परमाणु में गतिशील इलेक्ट्रॉन के कारण परमाणुवीय धारा उत्पन्न होती है। आपको ध्यान होगा, मैंने अभी इसी आर्टिकल से पहले electric current in atom discuss किया था और वहाँ पर मैंने यही बात बतलाई थी कि प्रत्येक परमाणु में गतिशील इलेक्ट्रॉन के कारण परमाणुवीय धाराएँ उत्पन्न होती रहती हैं और प्रत्येक परमाणुवीय धारा को चुंबकीय द्विध्रुव मैग्नेटिक डाइपोल के तुल्य माना जा सकता है, जिसका जो चुंबकीय आघूर्ण होता है वह हम स्मॉल एम को मानते हैं। पदार्थ के प्रति एकांक आयतन में चुंबकीय आघूर्णों का जो सदिश योग होगा, उस चुंबकीय आघूर्ण के सदिश योग को हम चुंबकन तीव्रता या मैग्नेटाइजेशन वेक्टर बोलते हैं और इसे हम कैपिटल एम से प्रदर्शित करते हैं। Capital M is equals to limit delta B approaches zero summation of M I Y delta B. इस समीकरण एक में मैंने एम आई अर्थात आई में परमाणु का चुंबकीय आघूर्ण तथा समेशन एम आई अर्थात पदार्थ के डेल्टा बी आयतन में सभी चुंबकीय आघूर्णों का सदिश योग को दिखाया है।
आप देख रहे हैं कि यदि पदार्थ अचुंबकित हो, आप जानते हैं कि यदि पदार्थ अचुंबकित है तब परमाणुवीय चुंबकीय द्विध्रुव का जो वितरण होता है वह बहुत अनियमित होता है। इसके कारण चुंबकन तीव्रता का मान शून्य होता है। परंतु अचुंबकित पदार्थ जिस पर कि कैपिटल एम का मान शून्य है, जब हम उसे बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में रखते हैं तब इन परमाणु आघूर्णों का क्षेत्र की दिशा में कुछ अलाइनमेंट हो जाता है, पार्शियल अलाइनमेंट हो जाता है। और अब इस स्थिति में जब आपने बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की उपस्थिति में रखा है तब अचुंबकित पदार्थ का भी चुंबकन तीव्रता, मैग्नेटाइजेशन, इंटेंसिटी ऑफ मैग्नेटाइजेशन अथवा मैग्नेटाइजेशन वेक्टर कैपिटल एम शून्य नहीं होगा। और इस कैपिटल एम का जो मान है यह बाह्य चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता पर निर्भर करेगा। इस अवस्था में पदार्थ चुंबकित कहलाएगा। आप देखिए चित्र एक, चित्र एक में मैंने चुंबकित पदार्थ के टुकड़े के कारण दूरस्थ बाह्य बिंदु पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का मान मुझे ज्ञात करना है। यदि चुंबकन तीव्रता कैपिटल एम है और इसको मैंने जेड अक्ष के अनुदिश लिया है, तब हम इस पदार्थ के डीजेड मोटाई की एक कल्पना कर रहे हैं। डीजेड मोटाई की जो कल्पना है आप देखिएगा, उसका तल चुंबकन तीव्रता कैपिटल एम के लंबवत है। यह मैंने आपको चित्र दो में दर्शाया है। हम फिर इस पटका के अनेक छोटे-छोटे अल्पांश कर सकते हैं। हमने संपूर्ण पटका को छोटे-छोटे अल्पांशों में विभाजित किया है। प्रत्येक भाग की मोटाई को हमने डीजेड रखा है। मैंने चित्र में एक भाग को प्रदर्शित किया है। चित्र संख्या चार है।
आप देखिएगा, चूँकि small m is equals to I A and capital M is equals to M by delta B, तो हम स्मॉल एम का मान रख सकते हैं, डेल्टा बी का मान रख सकते हैं। जब हम स्मॉल एम का मान रखेंगे आई ए, डेल्टा बी का मान रखेंगे डी ए डी जेड, तब हमें जो समीकरण प्राप्त हो रही है, ध्यान रखिएगा एम बराबर आई ए है, तब हमें जो समीकरण प्राप्त हो रही है वह समीकरण है small m is equals to capital M D A D Z. इस प्रकार का हमें चुंबकन तीव्रता के लिए एक समीकरण प्राप्त हो गई है। आप देख रहे हैं कि इसके जो ऊपरी पृष्ठ है उसका जो क्षेत्रफल है वह मैंने डीए से दिखाया है, चित्र संख्या चार देखें। तब इस भाग का जो चुंबकीय आघूर्ण बनेगा वह M D A D Z होगा। इस अल्पांश के आकार की तुलना में दूरस्थ किसी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र उतना ही होगा जितना इसके आघूर्ण के बराबर वाले चुंबकीय द्विध्रुव के द्वारा उत्पन्न होता है। ऐसा हमने एक चुंबकीय ध्रुव इस अल्पांश की सीमा के अनुदिश धारा I is equals to M D Z प्रवाहित करके बनाया है, जिसे कि मैंने चित्र पाँच में दर्शाया है। तब धारा लूप का जो चुंबकीय आघूर्ण होगा, उस धारा लूप का चुंबकीय आघूर्ण बराबर होगा धारा और लूप धारा परिबद्ध का क्षेत्रफल। हम देख रहे हैं धारा का मान एम डी जेड है, लूप धारा परिबद्ध क्षेत्रफल M D A D Z है। इस प्रकार से चुंबकीय आघूर्ण का मान जो हमें प्राप्त हो रहा है वह capital M D A D Z है। इस प्रकार हमने जो चित्र तीन बनाया है उसके प्रत्येक छोटे भाग को हम धारा लूप से बना हुआ मान सकते हैं, जिसे कि मैंने चित्र छः में दिखाया है। आप देखिएगा, पदार्थ के एक ही दिशा में समान चुंबकित होने के कारण सभी लूपों में समान धारा एक ही दिशा में प्रवाहित होती है। परिणामस्वरूप उभयनिष्ठ सीमाओं पर धारा बराबर और विपरीत होगी। तो उभयनिष्ठ सीमाओं पर धारा बराबर और विपरीत होने के कारण परिणमित धारा जो मिलेगी वह शून्य मिलेगी। और इस प्रकार प्रत्येक पट्टिका के परिसीमा के अनुदिश एक बाह्य धारा I is equal to M D Z हमें प्राप्त होगी। संपूर्ण पदार्थ का चुंबकीय व्यवहार एक चौड़ी रिबन के तुल्य होगा, जिसके चारों ओर dz चौड़ाई की प्रत्येक रिबन में एम डी जेड धारा प्रवाहित हो रही है। अतः एक समान चुंबकित पदार्थ का टुकड़ा एक पृष्ठीय धारा होता है और इसके कारण जो धारा का मान होगा capital I is equal to M D Z by D Z is equal to capital M, और इसकी इकाई जो होगी वह एम्पियर पर मीटर होगी। अर्थात यदि किसी चुंबकित पदार्थ के कारण किसी बाह्य बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र बी उसके तुल्य एम पृष्ठीय धारा घनत्व वाले चौड़े धारावाही रिबन के कारण उसी बिंदु पर उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र के बराबर होता है। कल हम magnetic field inside the matter और नॉन यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म मैग्नेटाइज मैटर का अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।